दोस्तों, दो भाइयों के लिए शानदार घर का नक्शा 40 बाई 40 1600 स्क्वायर फीट में शानदार घर का नक्शा। आप वीडियो को अच्छे से देखिए, नक्शा को अच्छे से डिटेल में समझिए। अगर वीडियो को आप अच्छे से ठीक से नहीं देखें तो आप कुछ भी समझ नहीं पाएंगे। दोस्तों देखिए, यहाँ पे पहले हम देख लेते हैं डायरेक्शन आपका ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। तो ये आपका जो एंट्रेंस रहेगा दोस्तों वो साउथ के तरफ से रहेगा, दक्षिण मुखी घर का नक्शा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ सिविल इंजीनियर प्रीतिश, हमारे चैनल पे आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों देखिए, यहाँ से आप जैसे ही दोस्तों आप एंट्री करेंगे ये हो जाएगा आपका एंट्रेंस, ठीक है। यहाँ पे मैं आप अच्छे से समझिए, मैं सारा का सारा डिटेल आप लोगों को बताऊंगा। आप इसमें अगर चाहें तो आराम से घर भी बनवा सकते हैं, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा शानदार नक्शा आपको कहीं पे भी दोस्तों नहीं मिलेगा। देखिए ये हो गया आपका एंट्री। दोस्तों यहाँ से आप जैसे ही आप एंट्री करेंगे आपको पहले यहाँ पे एक मिल जाएगा लिविंग, पहले आपको यहाँ पे लिविंग एरिया मिल जाएगा। इसका दोस्तों जो साइज रहेगा आपका तेरह फीट ग्यारह इंच, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ तेरह फीट ग्यारह इंच दोस्तों आप लोगों को इस तरफ से मिल जाएगा। बारह फीट सात इंच, बारह फीट सात इंच आप लोगों को पूरी तरीके से इस तरफ से मिल जाएगा। ये हो गया लिविंग। तो वहाँ से ही आपको एंट्री के पोर्शन में स्टेयरकेस मिल जाएगा। आप ऐसे क्लॉकवाइज मूवमेंट लेके दोस्तों आप ऊपर जाएंगे। आप अगर चाहें तो फ्यूचर में अगर रेंट में देना चाहते हैं फर्स्ट फ्लोर तो वो भी आप आराम से दे सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे स्टेयरकेस रखा गया है तो जो रेंट में रहेंगे वो वहीं से ही दोस्तों ऊपर चले जाएंगे, घर के अंदर जाने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों मैं आप लोगों को ये बता दूँ, इसमें वास्तु का भी ध्यान दिया गया है, ठीक है। आप आगे देखिए किस तरीके से वास्तु का यहाँ पे ध्यान दिया गया है। आप देखिए आपका जो साउथ ईस्ट हो रहा है दोस्तों, आपका जो आग्नेय कोण, ये साउथ ईस्ट के पोर्शन में यहाँ पे दोस्तों किचन का प्लेसमेंट किया गया है, ठीक है। ये जो किचन रहेगा इसका जो साइज रहेगा दोस्तों आठ फीट आप लोगों को इस तरफ से मिल जाएगा, छः फीट आप लोगों को इस तरफ से मिल जाएगा। ये हो गया किचन। तो इसके पास में आप अगर देखेंगे यहाँ पे एक स्पेस आप लोगों को मिल जाएगा। इसका जो साइज रहेगा पाँच फीट छः इंच आप लोगों को इस तरफ से मिल जाएगा, छः फीट पाँच इंच आप लोगों को इस तरफ से मिल जाएगा दोस्तों। ये हो जाएगा आपका डाइनिंग। आप चार लोग, चार आदमी आराम से यहाँ पे बैठ के खाना खा सकते हैं। आप यहाँ, यहाँ पे डाइनिंग टेबल भी दोस्तों लगा सकते हैं, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। तो वहाँ से जैसे ही आप यहाँ पे एंट्री करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक टॉयलेट मिल जाएगा, कॉमन टॉयलेट मिलेगा। इसका दोस्तों जो साइज रहेगा चार फीट आप लोगों को इस तरफ से मिल जाएगा, सात फीट, सात फीट आप लोगों को इस तरफ से मिल जाएगा दोस्तों। यहाँ पे, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं सात फीट आप लोगों को इस तरफ से मिल जाएगा। ये हो जाएगा आपको एक कॉमन टॉयलेट, कॉमन लैट बात आप बोल सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे आप अगर आएंगे यहाँ पे आपको एक बड़ा सा दोस्तों हॉल मिलेगा, ठीक है। ये हो गया हॉल दोस्तों। इसका साइज मैं बाद में आप, आप लोगों को बताऊंगा दोस्तों। पहले यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे आप अगर आएंगे दोस्तों इसको बेडरूम यहाँ पे आप लोगों को एक मिल जाएगा, बेडरूम नंबर वन इसको लिख लेते हैं। इसका दोस्तों जो साइज़ रहेगा बारह फीट आप लोगों को इस तरफ़ से मिल जाएगा, नौ फीट दो इंच, नौ फीट दो इंच आप लोगों को इस तरफ़ से मिलेगा, नौ फीट दो इंच बाई बारह फीट का। तो इस बेडरूम से अटैच आप लोगों को एक अटैच लैट बाथ भी दोस्तों मिल जाएगा। इसका जो साइज़ रहेगा चार फीट चार इंच आप लोगों को इस तरफ़ से मिलेगा, सात फीट दो इंच आप लोगों को इस तरफ़ से मिल जाएगा एक शानदार टॉयलेट दोस्तों, जो कि इस बेडरूम से अटैच है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आप अगर हॉल पे दोस्तों आएँगे, यहाँ पे हॉल का साइज़ में आप लोगों को वो भी दोस्तों लिख लेता हूँ, ग्यारह फीट सात इंच आप लोगों को इस तरफ़ से मिलेगा हॉल, अठारह फीट ग्यारह इंच, अठारह फीट ग्यारह इंच आप लोगों को इस तरफ़ से मिल जाएगा दोस्तों। ये बड़ा सा हॉल, ये जो हॉल मिलेगा दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं, देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक आपको एक हॉल मिल रहा है। ठीक है, अगर दोस्तों फ्यूचर में कुछ भी प्रॉब्लम हुआ, भाइयों के बीच में कुछ भी दोस्तों प्रॉब्लम हुआ, तो यहाँ से आप अगर एक पार्टीशन वॉल दोस्तों दे देंगे तो पूरी तरीके से ये जो नक्शा है 40 बाई 40 का जो नक्शा है पूरी तरीके से डिवाइड हो जाएगा, इक्वल पार्ट में पूरी तरीके से ये डिवाइड हो जाएगा। इनका एरिया जितना रहेगा इनका एरिया भी दोस्तों उतना ही रहेगा, कुछ ना कम रहेगा ना ज़्यादा रहेगा, उतना ही रहेगा दोस्तों। यहाँ पे आप अगर कुछ भी भविष्य में कुछ भी प्रॉब्लम हुआ तो यहाँ पे एक पार्टीशन वॉल अगर आप दे देंगे तो इस तरीके से इसको डिजाइन किया गया, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा भविष्य में। ये हो जाएगा आपका एक बड़ा सा हॉल दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पे आप अगर आएंगे, यहाँ पे आपको एक और बेडरूम मिलेगा, बेडरूम नंबर टू इसको लिख लेते हैं दोस्तों। इसका जो साइज रहेगा बारह फीट दोस्तों आप लोगों को इस तरफ से मिल जाएगा, नौ फीट नौ फीट पाँच इंच आप लोगों को इस तरफ से मिल जाएगा बेडरूम नंबर टू। तो वहाँ से आपको और एक अटैच लैट बाथ मिलेगा, इसका भी दोस्तों सेम साइज रहेगा, चार फीट चार इंच आप लोगों को इस तरफ से मिलेगा, सात फीट दो इंच आप लोगों को इस तरफ से मिल जाएगा। ये हो जाएगा आपका एक अटैच टॉयलेट, अटैच लैट बाथ, ये भी आपका अटैच लैट बाथ। दोस्तों डोर विंडो का साइज का डिटेल भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, कितना कॉस्ट पड़ेगा इस घर को बनाने के लिए वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। आप वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो उसके बगल में आप अगर देखेंगे कि यहाँ पे आपको एक कॉमन टॉयलेट दोस्तों मिल जाएगा, इसका जो साइज रहेगा वही आपका चार फीट चार इंच आप लोगों को इस तरफ से मिलेगा, सात फीट दो इंच आप लोगों को इस तरफ से मिल जाएगा। ये हो जाएगा आपका एक कॉमन टॉयलेट दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ से आप अगर यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आपको एक और बेडरूम मिलेगा, बेडरूम नंबर थ्री दोस्तों। इसका जो साइज रहेगा नौ फीट पाँच इंच, नौ फीट पाँच इंच आप लोगों को इस तरफ से मिलेगा, ग्यारह फीट दस इंच आप लोगों को इस तरफ से मिल जाएगा। इस बेडरूम से अटैच आपको एक टॉयलेट मिलेगा, लैट बाथ आप लोगों को मिलेगा। इसका सेम साइज रहेगा चार फीट चार इंच आप लोगों को इस तरफ से, सात फीट दो इंच आप लोगों को इस तरफ से दोस्तों मिल जाएगा। ये हो जाएगा आपका एक कॉमन लैट बाथ दोस्तों। तो उसके बगल में लेफ्ट साइड में आपको एक और बेडरूम मिलेगा, बेडरूम नंबर टू, इसका जो साइज़ रहेगा नौ फीट पाँच इंच दोस्तों आप लोगों को इस तरफ़ से मिलेगा। ग्यारह फीट दस इंच आप लोगों को इस तरफ़ से मिल जाएगा बेडरूम नंबर टू। ठीक है दोस्तों तो उसके लेफ़्ट साइड फिर आप अगर आएँगे तो यहाँ पे जैसे ही वहाँ पे था वैसे ही आपको डाइनिंग मिलेगा। इसका जो साइज़ रहेगा डाइनिंग का सेम साइज़ रहेगा, पाँच फीट छः इंच आप लोगों को इस तरफ़ से मिलेगा, छः फीट पाँच इंच दोस्तों आप लोगों को इस तरफ़ से मिल जाएगा। ये हो जाएगा दोस्तों आपका डाइनिंग एरिया। चार आदमी आराम से बैठ के खाना खा सकते हैं। उसके बगल में आपको पता चल गया होगा ये क्या है, ये आपको किचन मिल जाता है। इसका जो साइज़ रहेगा बिल्कुल ही पूरी तरीके से सेम साइज़ रहेगा, आठ फीट इस तरफ़ से, छः फीट दोस्तों इस तरफ़ से। देखिए मैं आप लोगों को बोला था ये इसमें वास्तु का ध्यान भी दिया गया। देखिए साउथ ईस्ट में किचन रखा गया है तो उसी हिसाब से, और जो दूसरे भाई हैं तो उनके लिए भी वास्तु का ध्यान रखा गया है, किचन यहाँ पे रखा गया है दोस्तों। और जितना आपका टॉयलेट है वो पूरी तरीके से आपका वेस्ट के तरफ, नॉर्थ वेस्ट के तरफ रखा गया है दोस्तों, ताकि आप जब सेप्टिक टैंक बनाएँगे दोस्तों, सेप्टिक टैंक देखिए साउथ वेस्ट नॉर्थ वेस्ट में बनाना चाहिए वास्तु के मुताबिक, तो वहाँ पे भी आप सेप्टिक टैंक आराम से बना सकते हैं, क्योंकि नॉर्थ वेस्ट साउथ वेस्ट के तरफ से सारा का सारा टॉयलेट रखा गया है, वास्तु को ध्यान दिया गया है दोस्तों। तो यहाँ पे आप अगर देखेंगे, जैसे यहाँ पे आपको मिला था दोस्तों लिविंग, यहाँ पे भी आपको एक और लिविंग मिलेगा। इसका जो साइज रहेगा दोस्तों तेरह फीट ग्यारह इंच, तेरह फीट ग्यारह इंच आप लोगों को इस तरफ से मिल जाएगा, ठीक है। बारह फीट सात इंच, बारह फीट सात इंच आप लोगों को पूरी तरीके से, देखिए मैं अच्छे से दिखा देता हूँ, यहाँ से लेके पूरी तरीके से यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक पूरा, क्योंकि आपका जो स्टेयरकेस है वो ऊपर चला जाएगा तो नीचे बहुत सारा स्पेस आप लोगों को मिलेगा दोस्तों, आप आराम से लिविंग रूम बना सकते हैं, गेस्ट लोगों को बिठाने के लिए आप आराम से दोस्तों इंतजाम कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। दोस्तों और एक बात मैं आप लोगों को बता दूं, यहाँ पे पूजा रूम दोस्तों नहीं रखा गया है। पूजा रूम आप अगर चाहें तो इस पोर्शन में, बीच के पोर्शन में, मतलब ब्रह्म स्थान में, सेंटर पॉइंट में आप पूजा रूम का प्लेसमेंट दोस्तों कर सकते हैं। दोस्तों पूजा रूम के लिए आपको कुछ भी घर बनाने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल हो जाता है, मंदिर अवेलेबल हो जाते हैं, पूरी तरीके से अलग तरीके का मंदिर जो कि मार्बल से बनाया हुआ, टाइल से बनाया हुआ और सीमेंट से बनाया हुआ दोस्तों मंदिर आ जाते हैं, आप उसको आराम से प्लेसमेंट कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये हो गया पूरा टोटल हमारा प्लान। अभी मैं आप लोगों को बता देता हूँ डोर विंडो का जो साइज रहेगा, मैं आप लोगों को वो बता देता हूँ दोस्तों। देखिए जो मेन डोर रहेगा दोस्तों आपका चार फीट बाय सात फीट मेन डोर रहेगा। आपका बेडरूम में जितना डोर रहेगा तीन फीट बाय सात फीट। आपका किचन में जितना डोर रहेगा, किचन थोड़ा छोटा है, दो फीट छः इंच बाय सात फीट। टॉयलेट में जितना डोर रहेगा दो फीट बाई सात फीट आपका तो पूजा रूम इसमें नहीं रखा गया है। तो हो गया पूरा टोटल डोर। अभी विंडो की बात करें तो बेडरूम में जितना विंडो रहेगा चार फीट बाय चार फीट, किचन में जो विंडो रहेगा तीन फीट बाय चार फीट, तीन फीट चौड़ाई रहेगा, चार फीट इसका हाइट रहेगा। दोस्तों वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, आप ध्यान से देखिए, आपको सब समझ में आ जाएगा दोस्तों अच्छी तरीके से। तीन फीट बाई चार फीट आपका सारा का सारा विंडो, टॉयलेट में जो वेंटिलेटर रहेगा दो फीट बाई दो फीट, इस डाइनिंग में जो दोस्तों देख रहे हैं उसका भी तीन फीट बाई चार फीट रहेगा। ये हो गया आपका डोर और विंडो दोस्तों। अभी यहाँ पे हम बात करेंगे कितना पिलर रहेगा दोस्तों, पिलर कहाँ कहाँ पे आप करेंगे। देखिए ये जो रेड कलर के पेन में पिलर का प्लेसमेंट कर रहा हूँ, बॉक्स टाइप का मैं यहाँ पे बना रहा हूँ, ये हो जाएगा एक। तो दोस्तों यहाँ पे पूरी तरीके से पिलर का प्लेसमेंट हो गया है। पिलर अगर यहाँ पे काउंट करें एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, तो कुल मिलाकर दोस्तों बीस पिलर आप लोगों को यहाँ पे मिलेंगे। बीस पिलर में ये घर बन के पूरी तरीके से आप लोगों का तैयार हो जाएगा। इस तरफ से दोस्तों फोर्टी फीट आप लोगों को, इस तरफ से forty feet, forty by forty, सोलह सौ स्क्वायर फीट। दोस्तों इस घर को बनाने के लिए कितना कॉस्ट पड़ेगा दोस्तों देखिए आज के तारीख में आप अगर इस नक्शा में घर बनाएंगे दोस्तों तो आप लोगों को करीब करीब 18 से 20 लाख रुपए आप लोगों को पड़ जाएगा। 18 से 20 लाख रुपए में ये घर बन के पूरी तरीके से तैयार हो जाएगा। इसमें आपका लेबर कॉस्ट, मटेरियल कॉस्ट सब कुछ दोस्तों मिला के 18 से 20 लाख रुपए में ये शानदार घर दोस्तों बन बन के तैयार हो जाएगा। दोस्तों दो भाई आराम से दोस्तों रह सकते हैं, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। सबको अलग अलग तरीके से रूम का डिजाइन यहाँ पे दिया गया है। दोस्तों ये था आज का हमारा नक्शा। आप लोगों को कैसा लगा आप हमें कमेंट में जरूर बताइए। अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ साथ bell icon को जरूर प्रेस कीजिए, क्यों दोस्तों आप लोगों को इस चैनल पे इससे ही सिविल से रिलेटेड, घर का प्लान डिजाइन, घर का वॉकथ्रू से रिलेटेड इससे ही वीडियो दोस्तों आप लोगों को आगे नॉलेज दोस्तों मिलता रहेगा। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।